राधे राधे दोस्तों, आज मैं आपको मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में भगवान जी, ठाकुर जी का झूला डेकोरेशन करना सिखाऊँगी। उसके लिए मैंने अपना एक झूला ले लिया है भगवान जी का पुराना। उसको देखिए मैं थोड़ा नेल पेंट लगा के इसको सही कर रही हूँ क्योंकि ब्लैक हो गया था, पीतल का है, साफ़ नहीं हो रहा था। तो इसके ऊपर ओम लिखा हुआ है, वो मैंने नेल पेंट कर लिया है। अब ये गोल्डन कलर की टेप के साथ मैं इसके साइड के जो पिलर हैं छोटे छोटे झूले के, उसके ऊपर मैं ये टेप लपेट दूँगी क्योंकि ये भी साफ़ नहीं हो रही है। तो हम आज अपने झूले को मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में डेकोरेट करना सिखा रहे हैं। ये देखिए मैंने दोनों तरफ़ गोल्डन टेप लगा ली है झूले के। अब मैं छोटे छोटे काइट्स बनाऊँगी छोटे छोटे पेपर मैंने कट कर लिए हैं चार्ट पेपर के, येलो कलर के। उसके नीचे मैं छोटा सा दूसरे कलर का, रेड कलर का ट्रायंगल काट लिया है। इसके ट्रायंगल का एक कोना ऊपर रखना है, दो नीचे रखने हैं और ये काइट हमारी रेडी हो गई है। हाँ ऐसे ही मैं पेन से इसको डेकोरेट कर लूँगी। पेन से बीच में एक लाइन क्रिएट कर लेंगे हम। और यहाँ पर सेमी सर्कल टाइप थोड़ा सा बना दूँगी। देखिए काइट रेडी ओनली दो सेकंड में, दो या तीन सेकंड में ऐसे ही मैंने दूसरे रंग की काइट्स भी ले ली हैं। इनको भी मैं ऐसे ही डेकोरेट कर रही हूँ। इसमें मैंने उल्टा कॉम्बिनेशन ले लिया है रेड एंड येलो का। ऐसे ही मैं छोटी छोटी सी काइट्स बना रखी हैं, देखिए। इनको बीच में किसी भी कलर के पेन से डेकोरेट कर सकते हैं, कुछ लिख भी सकते हैं, मैसेज भी राधे राधे कृष्णा जो भी लिखना चाहें आप लिख सकते हैं। ऐसे ही मैंने बहुत सारी काइट्स बना ली हैं, ये देखिए। अब ये झूले के नीचे का पार्ट है, इसके भी पाइप्स पे मैं गोल्डन टेप लगा दूँगी, जहाँ जहाँ पे गोल्डन टेप लगा सकती हूँ मैं लगा रही हूँ। देखिए गोल्डन टेप से सारे झूले को मैं कवर कर दूँगी जहाँ तक भी पॉसिबल हो रहा है। अभी छोटा सा मैंने मांझा भी बनाया भगवान जी के लिए। इसके लिए मैंने ये ईयर बड लिए, हाफ कर लिया इसको। इसके साइड की रुई निकाल लेंगे हम, हल्की से कैंची से निकाल रही हूँ क्योंकि काफ़ी टाइट है ये। ये देखिए मैंने रुई निकाल दी है ये सारी।
अब ये मैंने ब्लैक कलर की टेप ली है, बीच में लगा देंगे। थोड़ा बीच वाला पार्ट हमारा मोटा भी हो जाएगा इससे और ऐसा लगेगा जैसे इस पे हमने कुछ लपेटा हुआ है। इस तरह से लपेट देंगे इसको आराम से।
लगता है बच्चे मुझे पसंद करते हैं।
ऐसा क्यों कर रहे हो? वो चला गया, यही चाहते थे ना तुम?
उसकी मौत चाहता हूँ।
देखिए मैंने लपेट दिया है बीच में से, ये बीच वाला पार्ट थोड़ा मोटा हो जाएगा। अब मैंने स्पार्कल शीट के दो छोटे छोटे से सर्कल काट लिए हैं।
या तो और मुझे इंतज़ार।
इसके अंदर से पाइप ये वाला प्लास्टिक का इजीली चला जाएगा आराम से। ये देखिए, ये मांझे का एक साइड तैयार हो गया। अब दूसरी साइड भी मैं इस सर्कल के अंदर ये डाल दूँगी पाइप। देखिए कितना सुंदर, कितना क्यूट छोटा सा मांझा, जिसे चरखी भी बोलते हैं, डोर वाली, वैसे मैंने दो तीन बना लिए हैं। अब झूले के ऊपर मैं काइट्स लगा रही हूँ, देखिए। झूले का ये बीच वाला पार्ट मैंने डाल दिया है। अब हम काइट से झूले को डेकोरेट कर लेंगे। थोड़ी सी मैंने डबल साइडेड टेप ले ली है। जहाँ जहाँ पे भी काइट लगानी है, डबल साइड टेप लगा के मैं उस पर काइट लगा दूँगी, जिसे भगवान जी का झूला काइट से डेकोरेट हो जाएगा पूरा। देखिए मैंने एक काइट लगा दी है। अब मैं जहाँ पे भी मुझे लग रहा है वहाँ पे सुंदर सुंदर काइट सी छोटी छोटी सी इतनी सुंदर लग रही हैं मुझे। टेप लगाते लगाते साथ में मैं काइट भी लगाती रह जा रही हूँ, जहाँ जहाँ पे भी लग रहा है टेप। देखिए फ्रेंड्स, भगवान जी की मकर संक्रांति स्पेशल झूला अभी से इतना सुंदर लगने लगा है। अब मैं झूले के आगे जहाँ पर भगवान जी बैठेंगे वहाँ पर भी काइट्स लगा दूँगी। बिल्कुल आसानी से चिपक जाएँगे ये, ज़्यादा देर नहीं लगेगी इनको लगाने में। नीचे मैंने रेड रेड एंड बेस वाली छोटी छोटी काइट्स लगा दी हैं झूले पर।
ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा झूला रेडी हो गया है। अब मांझे भी मैं ऊपर लगा दूंगी दोनों, एक मैंने लगा दिया है, दूसरी साइड भी मांझा लगा देंगे डोर वाला, जिस पे डोर लगाते हैं। ये देखिए कितना क्यूट लग रहा है, बहुत क्यूट लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है हमारा भगवान जी का झूला। ये देखिए झूला रेडी है झूलने के लिए। भगवान जी फेस्टिवल में आराम से आप झुला सकते हैं। झूले को के अंदर भगवान जी को बिठा के अब मैं आपको झूले में भगवान जी बिठा के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं मेरे भगवान जी रेडी हैं झूला झूलने के लिए काइट्स एंड मांझे वाले में। और ये जैकेट भी आप मेरी जो भगवान जी ने पहनी हुई है, ये मेरी चैनल पर जाकर आप बनाना सीख सकते हैं। तो हमारी तरफ से हैप्पी मकर संक्रांति, राधे राधे दोस्तों।
फ्रेंड्स, अगर आपको यह झूला अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे ज़रूर।